नमस्कार, भगवद गीता रोजे रोज ना आकारेक्रम मा आपनों स्वागत छे। आकारेक्रम द्वारा हाल, आपने गीताजीना बिजा द्याईने याने सांख्ययोग ने समझवानों प्रयत्न करिये छे। आजे, आपने तेना पंदरमा श्लोक नों सार्थ पाठ करिशूं। श्लोक कहे छे, यनहीना व्यत यंत्यंते पुरुषम पुरुषर्भ, समदुख सुखम धीरं सुम्रुत्वाय कल्पते। आज लोक नों सादो अर्थ छे, हे पुरुष श्रेष्ट, जे सुख अने दुख बनने परिस्तितीने समान भावती स्विकारे छे, ते मोक्ष ने पात्र छे। आज लोक पुतेज एक सुभाशित समान छे। तेनों विश्त्रूतर तने परिप्रेक्ष समझियतों, शिक्रुष न अर्जुन न कहे छे, के हे श्रेष्ट पुरुष जीवनमा सुखन दुख नो अविरत प्रवाह रहे छे, जे व्यक्तिना कर्मों नों परिणाम छे। पशि भले ते आजर्मना होई के गत जर्मना, तो जे वी रिते कर्म करती वकते व्यक्ति पूताणा मनमा योगय होवानी लाग्णी स्थापीत करेचे, तेवीज लाग्णी, तेना मनमा त्यारे पण होवी जोईए, जियारे तेज कर्मों ना परिणामें सुख अन दुख तेना जीवन मा आवे छे। अहीं, श्री कृष्ण अर्जुन ने पुरुष श्रेष्ठ कहे छे। आश लोकनों मानव जीवन मा घणू महत्वा छे। मनुश्य है, हम्मेशा सुख के दुखना समय ने एक्तत प्रकारने भावनाती आवकार्वी जोईए। निर्विकारी भावना। तोज ते मोती पर रहीने जीवी शके छे। अने भगवाननी नजीक जवानों आ एक मात्र रस्तो छे। जयरे आपने संतुलन और संतुष्टी साथे जीवन जीवीए छे। त्यारे आपनने आवता दरेक सुख और दुख समान लागे छे। अने आ मार्ग मोक्ष प्राप्तिना अन्य जटील मार्गोनी तूल नामा सरण छे। श्रिमत धग्वद गीता रोजे रोजना आ कारेक्रम मा आजे आपने बीजा अध्या आई याने सांक्यय योगना पंदर मा शलोपनो सार्थ पाठ करो। तेनी लेखन कर्य। अलपा बेन पुरोहिते बडोद राथी अन्य अन्य प्रस्तुती करी अपना मीत्र नरेशका पड़ियाए सुरत्ती। भगवद गीता रोजे रोजना कारेक्रम मा फरी थी आउतिकाले माली सुत्या सुधी। नमस्कार अनजैशी कृष्ण।